बिहार से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां PFI मामले में एक बार फिर NIA और ATS की टीम ने पटना से फुलवारी शरीफ और दरबंगा चापा मारा है रविवार की सुबा पांच बजे से ही टीम ने दोनों जगा पर कारवाई की है इस दोरान दरबंगा के बहेरा थाना शित्र के छोटकी बाजार से एक संदिक्त युवक की गिरफतारी की गई है युवक के बारे में बताय जो रहा है कि वो पटना के मदर से में रहकर पड़ा की है वही एना ये और एटियस की टीम ने पटनापुलेस के साथ मिल करके फुलवारी शरीफ के इमरते सरिया के सामने एक बुक इस्टॉल पर छापे मानी की है जहां मौमद रियाज उत्तिन कास्मी के यहां छानबीन की है रियाज उत्तिन एक किताब की दुकान का मालिक है बता दें कि जांच में रियाजुतिन कास्मी ने NIA की टीम को कहा है कि अगर किसी तरहा के आपतिजनक किताब मिलती है तो वे उसकी जांच कर सकते हैं पंजाब किसरी ब्योरो रिबॉर्ट